नमस्कार, NAGPUR_HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं NAGPUR की विविध हलचल पर।
भारतीय जनता पार्टी दिव्यांग विकास आघाड़ी के NAGPUR शहर अध्यक्ष श्रीकांत भोगे के नेतृत्व में दिव्यांग बंधुओं की समस्याओं को लेकर विश्व दिव्यांग दिवस के अवसर पर आंदोलन किया गया। संविधान चौक पर राज्य सरकार के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया गया और नारेबाजी हुई। आंदोलन के पश्चात प्रतिनिधिमंडल ने अपनी मांगों का एक ज्ञापन जिलाधिकारी आर विमला को सौंपा। ज्ञापन में श्रीकांत भोगे ने चेतावनी देते हुए कहा कि यदि दिव्यांगों की समस्याएं हल नहीं की तो तीव्र विरोध प्रदर्शन किया जाएगा। NAGPUR महानगर पालिका की स्वास्थ्य प्रणाली कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के संभावित खतरों से अवगत हो चुकी है। ओमिक्रॉन ने दुनिया के कई देशों में संक्रमण के खतरे को बढ़ाकर रख दिया है। इस संभावित खतरे को देखते हुए महापौर दयाशंकर तिवारी ने शुक्रवार को मनपा की स्वास्थ्य व्यवस्था और निगम के पास उपलब्ध स्वास्थ्य सुविधाओं की ओर से की जा रही तैयारियों की समीक्षा की। महापौर की अध्यक्षता में हुई समीक्षा बैठक में वरिष्ठ पार्षद सुनील अग्रवाल, अपर आयुक्त राम जोशी, मनपा के चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर, चिकित्सा अधिकारी गोवर्धन नवखरे समेत सभी जोनल स्वास्थ्य अधिकारी मौजूद रहे। शुरुआत में महापौर को ओमिक्रॉन के खतरे और मनपा के स्वास्थ्य विभाग की तत्परता के बारे में जानकारी दी गई। प्रारंभिक विश्लेषण से पता चला है कि ओमिक्रॉन वायरस से संक्रमण बहुत जल्द फैलता है। चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने कहा कि राज्य सरकार के दिशा निर्देशों के अनुसार शहर में प्रवेश करने वाले विदेशी यात्रियों के लिए नियम लागू किए जा रहे हैं। अपर आयुक्त राम जोशी ने 5 दिसंबर को शारजाह से NAGPUR पहुंचने वाली पहली अंतर्राष्ट्रीय एयरलाइन के नए नगर निगम द्वारा की गई तैयारियों की जानकारी दी। कोरोना वायरस के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के खतरे के मद्देनजर व्यापारियों को और अधिक सतर्क रहना चाहिए और उन चुनौतियों का सामना करने के लिए तैयार रहना चाहिए। Confederation of all India traders के राष्ट्रीय अध्यक्ष बीसी भरतिया ने कहा कि व्यापारियों के लिए यह आवश्यक है कि वे उचित सावधानियां बरतें ताकि बाजार बंद होने की किसी भी संभावना से बचा जा सके। वे टीम कैट NAGPUR द्वारा इस विषय पर आयोजित एक कार्यक्रम में बोल रहे थे। भरतिया ने कहा कि सरकार इस वायरस के संक्रमण को फैलने से रोकने के लिए हर संभव प्रयास कर रही है। सरकार इसके लिए कड़े कदम उठा रही है। पिछली बार सरकार ने काफी समय के लिए बाजार बंद करने का आदेश दिया था। इस बार ऐसा नहीं होना चाहिए। इसलिए सभी व्यापारियों की जिम्मेदारी है कि वे इस वायरस के फैलाव को रोकने के लिए सतर्क रहें। टीम कैट NAGPUR के चेयरमैन गोपाल अग्रवाल ने व्यापारियों को सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क पहनना, सैनिटाइजर का उपयोग जैसे नियमों का पालन करने की सलाह दी। अध्यक्ष किशोर धाराशिवकर ने सभी व्यापारियों को अपने अपने परिजनों के साथ-साथ अपने कर्मचारियों का भी शत प्रतिशत टीकाकरण कराने का आह्वान किया।
महमूदा शिक्षण एवं महिला ग्रामीण विकास बहुउद्देशीय संस्था द्वारा संचालित central India law college Godhni में देश के पहले राष्ट्रपति और प्रख्यात वकील डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की जयंती के अवसर पर अधिवक्ता दिवस मनाया गया। इस कार्यक्रम में doctor S M Rajan, central India college of law के निदेशक doctor Yasmin Siddiqui, central India अध्यापक कॉलेज के principal doctor Swati Raut, doctor Seema Chikhale मुख्य रूप से उपस्थित थे। स्वर्गीय डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को श्रद्धांजलि देते हुए डॉक्टर राजन ने अपने भाषण में आधुनिक समाज में अधिवक्ता की भूमिका पर प्रकाश डाला। उन्होंने कहा कि मुकदमों को लड़ने के अलावा वकील निःशुल्क मामले लड़कर और गरीबों और जरूरतमंदों को कानूनी सेवाएं देकर भी समाज को अपना कौशल और ज्ञान प्रदान करते हैं। डॉक्टर यास्मीन सिद्दीकी ने कहा कि वकीलों ने हमारे संविधान का मसौदा तैयार करने में अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। डॉक्टर स्वाति राउत ने धर्मनिरपेक्षता, लोकतंत्र और समतावाद की मूल अवधारणा के विस्तार में वकीलों द्वारा निभाई गई भूमिका पर प्रकाश डाला। डॉक्टर सीमा चिखले ने सामाजिक परिवर्तन और राष्ट्र में वकीलों की भूमिका पर जानकारी दी। दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे NAGPUR मंडल में वर्ष 2020-21 की मंडल रेल उपभोक्ता सलाहकार समिति की दूसरी बैठक मंडल रेल प्रबंधक मनिंदर उप्पल के अध्यक्षता में वर्चुअल माध्यम से संपन्न हुई। इस दौरान अपर मंडल रेल प्रतिबंधक जगताप, समिति के सचिव व वरिष्ठ मंडल वाणिज्य प्रबंधक विकास कुमार कश्यप सहित मंडल के अन्य संबंधित अधिकारीगण उपस्थित थे। इस बैठक में समिति के सदस्य मोनिल जैन, संजय अग्रवाल, गोकुल कटरे, रितेश अग्रवाल, दिलीप फतेहपुरिया, आशीष मेठी, अजय कुमार सिन्हा, अखिलेश शुक्ल, सेवक कारेमोरे, जितेंद्र अग्रवाल, रमेश रंगलानी, अरुण राहंगडाले, अवधेश चौहान, हरीश कपूर, भारत बालागत, रेणुका चांडक एवं सुषमा कोठारी वर्चुअल माध्यम से उपस्थित थे। मनिंदर उप्पल ने सभी आमंत्रित सदस्यों का स्वागत करते हुए कहा कि समिति रेल सेवा में सुधार लेन तथा गाड़ियों की बेहतर सुविधा प्रदान करने की दिशा में प्रभावशाली तरीके से काम करती रहेगी। उन्होंने कहा कि अब रेल मंत्रालय द्वारा रेलगाड़ियों का परिचालन नियमित रूप से शुरू कर दिया गया है। साथ ही प्लेटफॉर्म टिकट की कीमत भी पूर्वतः हो गई है। देश के विभिन्न स्थानों पर लोकल ट्रेनें भी धीरे-धीरे दोबारा शुरू किए जा रहे हैं, जिससे रेल यात्रियों को काफी राहत मिल रही है। जिला आपदा प्राधिकरण की अध्यक्षा एवं जिलाधिकारी आर विमला ने शुक्रवार को एक आदेश जारी कर कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के खतरे के मद्देनजर विदेशों से NAGPUR आने वाले यात्रियों के लिए कुछ प्रतिबंध लगाए हैं। यह प्रतिबंध भारत सरकार के मार्गदर्शक तत्वों के आधार पर समय-समय पर लगाए गए प्रतिबंध के अनुसार सभी अंतर्राष्ट्रीय और स्थानीय हवाई यात्रियों पर लागू होंगे। जिलाधिकारी द्वारा जारी किए गए आदेशों के अनुसार NAGPUR हवाई अड्डे पर पहुंचने वाले यात्री यदि दक्षिण अफ्रीका, बोत्सवाना या जिम्बाब्वे से होंगे अथवा वे पिछले पंद्रह दिनों में इन देशों में भ्रमण कर NAGPUR पहुंचे होंगे तो उन्हें हाई रिस्क श्रेणी में माना जाएगा। ऐसे हाई रिस्क अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों को प्राथमिकता के साथ विमान से उतरकर उनकी आरटीपीसीआर टेस्ट के लिए NAGPUR हवाई अड्डे पर स्वतंत्र व्यवस्था की जा रही है। टेस्ट के बाद उन्हें सात दिनों तक संस्थात्मक क्वारंटाइन किया जाएगा। यह अवधि पूर्ण होने के बाद उनका पुनः आरटीपीसीआर टेस्ट किया जाएगा। यदि सातवें दिन पर उनकी टेस्ट रिपोर्ट निगेटिव आती है तो उन्हें पुनः सात दिन होम क्वारंटाइन भेजा जाएगा। आदेश में यह भी कहा गया है कि NAGPUR हवाई अड्डे पर पहुंचने वाले यात्री भारत सरकार व महाराष्ट्र सरकार द्वारा तैयार किए गए मसौदे में पिछले पंद्रह दिनों की यात्रा के बारे में उचित जानकारी देंगे। बिजली बिल नागरिकों पर एक निश्चित सरकारी या स्थानीय सरकारी कर नहीं है। बिजली बिल वास्तव में ग्राहक द्वारा खपत की गई बिजली का शुल्क है। साथ ही यदि कनेक्शन लेने के बाद भी बिजली का उपयोग नहीं किया जाता है तो निश्चित आकार को छोड़कर अतिरिक्त भुगतान नहीं किया जाता है। तो निश्चित आकार को छोड़कर अतिरिक्त भुगतान करने की आवश्यकता नहीं है। इसलिए जब आप आवश्यक बिजली का उपयोग कर रहे हैं तो बिजली का बिल हर महीने नियमित रूप से भुगतान करना ग्राहक का कर्तव्य है। आज महावितरण पर इकहत्तर हजार करोड़ रुपए की बकाया राशि का एक बड़ा बोझ है। इस गंभीर वित्तीय संकट के कारण महावितरण का अस्तित्व ही सवालों के घेरे में है। घरेलू, उद्योग, कृषि, व्यवसाय, सार्वजनिक सेवा आदि के लिए उपयोग की जाने वाली बिजली के बिल महावितरण द्वारा महाराष्ट्र विद्युत नियामक आयोग के निर्धारित दरों के अनुसार ही वसूल किए जाते हैं। महावितरण द्वारा इसी दर पर बिल वसूल किए जाते हैं और बिलों का भुगतान ग्राहक द्वारा उपयोग की जाने वाली बिजली के अनुसार ही किया जाता है। अतः इस परिस्थिति में महावितरण के पास बिलों के बकाया राशि की वसूली के लिए बिजली आपूर्ति काटने के अलावा कोई विकल्प नहीं है। पिछले दो वर्ष से पूरा देश इस कोरोना महामारी से लड़ाई लड़ रहा है और इस लड़ाई में सबसे ज्यादा तकलीफ यदि किसी वर्ग को मिली है तो वो है व्यापारी वर्ग। चाहे लॉकडाउन हो, कर्मचारियों का वेतन हो, बैंक लोन हो, दुकान मकान का किराया हो, जीएसटी हो, इनकम टैक्स हो या फिर व्यापार की मार हो, हर बार तकलीफ सिर्फ व्यापारियों को ही हुई है। इस आशय के विचार पर NAGPUR जनरल मर्चेंट एसोसिएशन के अध्यक्ष अशोक संघवी ने व्यक्त किए। संघवी ने कहा कि सरकार द्वारा निचले तबके के लिए पैकेज की घोषणा की गई, बड़े उद्योगों के लिए भी राहत के पैकेज दिए गए, पर यदि कोई वर्ग वंचित रहा तो वो सिर्फ व्यापारी वर्ग ही था। उनकी तकलीफों को हमेशा नजरअंदाज कर दिया जाता है। इन सारी तकलीफों के बावजूद व्यापारियों ने हर बार सरकार का साथ दिया। उन्होंने कहा कि आज फिर से कोरोना के नए वेरिएंट से लड़ाई करने की घोषणा सरकार ने कर दी है। अब भी हमेशा की तरह व्यापारियों को ही निशाना बनाया जा रहा है। मास्क कोई नहीं पहनता है तो फाइन पाँच सौ रुपए लिया जाता है, पर वही यदि कोई ग्राहक बिना मास्क के व्यापारी की दुकान में पाया जाता है तो नियम बदल दिया जाता है।
विश्व दिव्यांग दिवस के अवसर पर न्यू लाइफ सेंटर मुकबधिर स्कूल झांसी रानी चौक सीताबर्डी NAGPUR में स्कूल के शिक्षक शिक्षिकाओं एवं छात्र छात्राओं का पुष्पगुच्छ देकर सत्कार किया गया और उन्हें शुभकामनाएं दी गई। इस अवसर पर विजय कुर्यवंशी, बाबूलाल साहू, राजकुमार मोहता, डॉक्टर राजकुमार साहू, राजा मिश्रा, अजय कुर्यवंशी, प्रिंसिपल अतुल तिवारी, संजय रोकड़े एवं दिव्यांग छात्रगण उपस्थित थे। इस अवसर पर स्कूल परिसर में वृक्षारोपण भी किया गया। NAGPUR शहर पुलिस दल में कार्यरत सहायक पुलिस उपनिरीक्षक संजय यादव के बेटे साहिल संजय यादव उम्र 22 ने भारतीय नौसेना अकादमी के 101 बैच में सब लेफ्टिनेंट पद का प्रशिक्षण लेकर पास आउट किया है। सहायक पुलिस उपनिरीक्षक संजय यादव NAGPUR शहर पुलिस दल में पांचपावली यातायात पुलिस मुख्यालय क्राइम ब्रांच आदि जगहों पर 30 वर्षों से अपनी सेवा दे रहे हैं। अभी वे नंदनवन पुलिस थाने में कार्यरत है। उनकी पत्नी नीरा संजय यादव रेलवे एससीआर में अटेंडेंट के पद पर कार्यरत है। साहिल यादव का प्रारंभिक शिक्षण 10वीं कक्षा तक मॉडल स्कूल कोराड़ी में पूरा हुआ है। 11वीं और 12वीं की पढ़ाई Bhavan junior college civil line से पूरी की। यूपीएससी के लिए अप्रैल 2017 में एनडीए की परीक्षा उत्तीर्ण कर खड़कवासला पुणे में बीटेक इलेक्ट्रॉनिक्स टेलीकम्युनिकेशन का 3 वर्ष का प्रशिक्षण पूरा किया। आगामी 1 वर्ष का प्रोविजनल प्रशिक्षण भारतीय नौसेना अकादमी एझिमाला केरल में पूरा किया। 27 नवंबर को 101वें बैच में सब लेफ्टिनेंट के पद पर प्रशिक्षण पूरा कर वे पास आउट हुए हैं। इस उपलब्धि के लिए उसके तमाम रिश्तेदार, पड़ोसी तथा शहरवासी उसे शुभकामनाएं दे रहे हैं। ओमिक्रॉन नामक कोरोना वायरस का नया वेरिएंट खतरे के रूप में उभर रहा है। अतः सभी को सावधान रहना चाहिए और घबराने की बजाय नियमों का पालन करना चाहिए। जिन देशों में टीकाकरण अधिक है वहां इस वायरस का जोखिम कम है। टीकाकरण के मामले में NAGPUR शहर मुंबई और पुणे के बाद तीसरे स्थान पर है। यह हौसला बढ़ाने वाली बात है। शहर के 98% नागरिकों ने वैक्सीन का पहला डोज लिया है। शेष नागरिकों को भी टीकाकरण के लिए आगे आना चाहिए। हाल ही में शहर में विदेश से आए यात्री पहुंचे हैं। मनपा प्रशासन को मिली जानकारी के अनुसार शहर में ऐसे 101 यात्रियों की पहचान की गई है। इन सभी यात्रियों का प्रशिक्षण कर उन्हें क्वारंटाइन किया जा रहा है। नागरिकों को कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन से उत्पन्न खतरे के प्रति जागरूक होने की आवश्यकता है। अगर आपने विदेश यात्रा की है तो तुरंत नजदीकी मनपा कार्यालय या अस्पताल को सूचित करें। अगर कोई जानकारी छुपाता हुआ पाया जाता है तो उसकी जानकारी मनपा को दी जानी चाहिए। सुरक्षा के लिहाज से सभी को मनपा प्रशासन का सहयोग करना चाहिए। इस आशय के विचार महापौर दयाशंकर तिवारी ने व्यक्त किए हैं। महापौर ने शहरवासियों से सतर्क रहने की अपील की है।
राजेंद्र प्रसाद की जयंती पूरे हर्षोल्लास से सावनेर स्थित अरविंद इंडो पब्लिक स्कूल में मनाई गई। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की प्रतिमा पर पुष्प अर्पण कर प्राचार्य राजेंद्र मिश्र ने द्वीप प्रज्वलित किया और पूरे स्कूल की तरफ से आदरांजलि दी। स्कूल के सूचना फलक को राजेंद्र प्रसाद से जुड़ी रचनाओं से सजाया गया। उनका जन्म 3 दिसंबर अठारह को बिहार के एक छोटे से गांव जिरादेई में हुआ था। उनके पिता का नाम महादेव सहाय था। वे संस्कृत एवं फारसी के विद्वान थे। दोरकट राजेंद्र प्रसाद की प्रारंभिक शिक्षा छपरा के जिला स्कूल में हुई। आगे की पढ़ाई उन्होंने पटना और कोलकाता से पूरी की। प्रेसिडेंसी कॉलेज के वे होनहार विद्यार्थी रहे हैं। 1915 में स्वर्ण पदक के साथ विधि परास्नातक की परीक्षा पास की और बाद में विधि के क्षेत्र में ही उन्होंने डॉक्टरेट की उपाधि भी हासिल की। वे भारतीय स्वाधीनता आंदोलन के प्रमुख नेताओं में से एक थे। उन्होंने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में भी प्रमुख भूमिका निभाई। स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने 12 वर्षों तक सेवा की। उज्जवल गौरक्षण ट्रस्ट बहादुरा ग्राम NAGPUR उज्जवल गौरक्षण में एक गाय ने दो बछड़े को एक साथ जन्म दिया। तुरंत डॉक्टर गजानन कामड़े को बुलाकर उनकी सेवा लेकर आवश्यक प्रथमोपचार किया गया। गाय व दोनों बछड़े अब स्वस्थ हैं। उन्हें डॉक्टर के परामर्श के अनुसार आवश्यक खाद्य सामग्री एवं दवा, इंजेक्शन, औषधि आदि दिया जा रहा है। शारीरिक कमजोरी को दूर करने हेतु पौष्टिक आहार सुबह शाम एवं दोपहर में दिया जा रहा है। ट्रस्ट अध्यक्ष महेंद्र कटारिया ने बताया कि पिछले 27 साल से वे इस गौशाला से जुड़े हुए हैं और संस्था के इतिहास में पहली बार एक गोमाता ने एक साथ दो बछड़ों को जन्म दिया है। दानदाताओं के सहयोग से ही गौरक्षण का यह नेक कार्य आगे बढ़ रहा है। गोरक्षण ट्रस्ट के ट्रस्टियों ने सभी गौभक्तों से निवेदन है कि उज्जवल गौरक्षण ट्रस्ट बहादुरा ग्राम उमरेड रोड NAGPUR में आकर गौसेवा का लाभ अवश्य ले एवं सुझाव भी दे। परम पूज्य साध्वी प्रीति सुधा जी के प्रेरणा से स्थापित उज्जवल गौरक्षण ट्रस्ट निरंतर प्रगति पथ पर दानदाताओं के सकारात्मक सहयोग से आगे बढ़ रहा है। गोविज्ञान अनुसंधान केंद्र देवलापार NAGPUR संचालित कामधेनु चिकित्सा केंद्र का रामदासपेठ स्थित लेंड्रा पार्क में उद्घाटन हुआ। इसके उद्घाटन समारोह में उद्घाटक विनायक देशपांडे, केंद्रीय संगठन मंत्री विश्व हिंदू परिषद और प्रमुख अतिथि कांचन गडकरी के करकमलों द्वारा संपन्न हुआ। पूर्व में यह दवाखाना धंतोली में गोरक्षण परिसर में हुआ करता था। गोरक्षण सभा के नवीनीकरण के कारण यह दवाखाना लक्ष्मीनगर में दीक्षा भूमि के सामने स्थानांतरित कर दिया गया था। 1 दिसंबर से रामदासपेठ नागरिक मंडल के सौजन्य से लेंड्रा पार्क में पंचकर्म की सुविधा प्रदान की गई। विनायक देशपांडे ने अपने भाषण में गोधन का महत्व बताया। कांचन गडकरी ने भी इस विषय पर प्रकाश डाला। कार्यक्रम की अध्यक्षता डॉक्टर हेमंत जांभेकर ने की और प्रमुख अतिथि के तौर पर महापौर दयाशंकर तिवारी उपस्थित थे। आत्मनिर्भर भारत की पहल पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के कार्यकाल ही शुरू हुई थी।
और अब नरेंद्र मोदी के कार्यकाल में उसे बहुत बढ़ावा मिल रहा है। विशेषतः देशी गाय के दूध का महत्व अब लोगों को समझ में आ रहा है। जैविक खेती, जैविक अनाज, इनका महत्व भी लोग जान चुके हैं।
चित्रांश कायस्थ समाज बहुउद्देशीय संस्था के सदस्य और पदाधिकारियों ने सेंट्रल एवेन्यू लकड़गंज टेलीफोन चौक स्थित डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया और उनके योगदानों का स्मरण किया। इस अवसर पर संस्था अध्यक्ष शैलेंद्र श्रीवास्तव ने कहा कि वे एक सच्चे देशभक्त, समाजसेवी, चिंतक और एक योगी थे। सज्जनता, सरलता तथा निष्कपटता के प्रतिमूर्ति थे। मरणोपरांत उन्हें भारत का सबसे बड़ा सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया। वो लगातार 12 साल तक राष्ट्रपति पद पर बने रहे और देश की सेवा करते रहे। हालांकि आज वे हमारे बीच नहीं हैं, लेकिन उनके व्यक्तित्व की सादगी, त्याग, सेवा भावना, कर्तव्यनिष्ठा और उनका आदर्श जीवन जैसे गुण सदा हमारे लिए पथ प्रदर्शक होंगे। इस अवसर पर संस्था अध्यक्ष शैलेंद्र श्रीवास्तव, दिनेश श्रीवास्तव, महेंद्र कटारिया, अध्यक्ष उज्ज्वल गौरक्षण ट्रस्ट संस्था विनोद खन्ना, सुशील श्रीवास्तव, मनोज श्रीवास्तव, कविता हिंगणकर आदि प्रमुख रूप से उपस्थित थे। हाल ही में थैलेसीमिया और सिकल सेल सेंटर NAGPUR में अंतर्राष्ट्रीय विकलांग दिवस मनाया गया। इस अवसर पर थैलेसीमिया एवं सिकल सेल सेंटर के संचालक डॉक्टर विंकी रुगवानी मुख्य वक्ता थे। कार्यक्रम की शुरुआत पारंपरिक दीप प्रज्वलित कर की गई। डॉक्टर जयप्रकाश ने परिचयात्मक भाषण दिया। अपने भाषण के दौरान डॉक्टर विंकी रुगवानी ने कहा कि विकलांगता विधेयक 2016 में थैलेसीमिया और सिकल सेल रोग को विकलांगों की सूची में शामिल किया गया था। थैलेसेमिया और सिकल सेल रोग के रोगियों को अब शिक्षा में आरक्षण मिल रहा है, लेकिन इस विशेष विधेयक में नौकरियों में आरक्षण का कोई प्रावधान नहीं है। डॉक्टर विंकी रुगवानी ने सरकार से अपील की है कि विधेयक में संशोधन किया जाए और हीमोग्लोबिनोपैथी के मरीजों के लिए नौकरियों में आरक्षण के जरिए शामिल किया जाए। उन्होंने विकलांग प्रमाण पत्र प्राप्त करने की प्रक्रिया को सरल बनाने पर भी जोर दिया, क्योंकि रोगियों को प्रमाण पत्र प्राप्त करने में कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। इस कार्यक्रम में थैलेसीमिया और सिकल सेल के कई मरीज एवं उनके माता-पिता उपस्थित थे। कार्यक्रम के दौरान विकलांग प्रमाण पत्र के संबंध में रोगियों और उनके रिश्तेदारों के प्रश्नों का उत्तर भी दिया गया। डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर की पुण्यतिथि यानी महापरिनिर्वाण दिवस के अवसर पर 6 दिसंबर को कोविड 19 प्रोटोकॉल का पालन करते हुए एवं पूर्ण एहतियाती कदम उठाते हुए सादगी से कार्यक्रम आयोजित करने के निर्देश जिलाधिकारी आर विमला ने दिए। कोरोना वायरस का ओमिक्रॉन नामक एक वेरिएंट दक्षिण अफ्रीका में पाया गया है। इस ओमिक्रॉन वायरस प्रजाति से संक्रमण तीव्र गति से फैलता है, अतः भीड़भाड़ से बचना नागरिकों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। कोविड 19 की संक्रामक स्थिति के मद्देनजर एवं ब्रेक द चैन के तहत संशोधित दिशा निर्देशों का कड़ाई से पालन किया जाए, इस आशय के निर्देश जिलाधिकारी आर विमला ने दिए।
महापरिनिर्वाण दिवस दरअसल डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर के प्रति आभार व्यक्त करने का दिन है। इसीलिए कोरोना वायरस के वेरिएंट ओमिक्रॉन के कारण और कोविड संक्रमण के बढ़ते खतरे को देखते हुए महापरिनिर्वाण दिवस पर सभी श्रद्धालु सावधानी बरते और घर पर रहकर ही डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर का अभिवादन करें, जिलाधिकारी ने अपील करते हुए कहा। आज 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण NAGPUR महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर भी होगा। टीकाकरण का समय शाम पाँच बजे तक रहेगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 18 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। ये जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल, कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पांच पावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है। सैयद नूर इलाही उर्फ बेलफल वाले बाबा रहमतुल्लाह अलैह का सालाना उर्स शरीफ बड़ी सादगीपूर्ण तरीके से मनाया गया। हाजी वली मोहम्मद व हाजी साजिद देदरानी की सरपरस्ती में उर्स मनाया गया। कांग्रेस नेता मोहम्मद वसीम द्वारा परचम व फूल चादर पेश कर नियाज का वितरण किया गया। इसके पश्चात विश्व शांति और कोविड महामारी से निजात दिलाने के लिए दुआ मांगी गई और हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई भाईचारा और देश में अमन रहे ये दुआ मांगी गई। उर्स के दौरान आए हुए मेहमान का इस्तेकबाल किया गया। इस अवसर पर हाजी वाजिद, बाबू भाटी शेख, आरिफ, राजेश जायसवाल, हाफिज अकरम, सैयद रफीक, मोहम्मद असलम, ताज मोहम्मद, वासिफ अंसारी, वसीम बेग, शेख मुस्ताक, शेख वसीम, मोहम्मद अली, नदीम बेग आदि उपस्थित थे। लॉकडाउन ने यात्री सहायकों के लिए आजीविका के लिए गंभीर समस्याएं खड़ी कर दी थी। NAGPUR मंडल मध्य रेलवे ने एनजीओ, स्टाफ एसोसिएशन और यूनियनों की मदद से 146 रेल यात्री सहायकों को लगभग 15 बार लगभग 1300 किराना किट वितरित किए गए थे। स्वच्छ पेयजल उपलब्ध कराने के लिए जेसीआई मेडिकोज NAGPUR की मदद से आरएमएस में यात्री सहायक विश्राम कक्ष में यात्री सहायकों के लिए एक आरओ वाटर सिस्टम स्थापित किया गया। ग्रीष्म ऋतु 2020 के दौरान रेलवे द्वारा यात्री सहायक विश्राम कक्ष में एयर कूलर भी लगाया गया था। इसके अलावा दिवाली के मौके पर उन्हें शीरा, फरसान और मिठाई के साथ पूरी भाजी भी बांटी गई थी। अप्रैल और मई 2021 की चरम अवधि के दौरान रिलायंस फाउंडेशन ने यात्री सहायकों को चालीस हजार मास्क वितरित किए। मंडल रेल प्रबंधक रुचा खरे NAGPUR मंडल ने NAGPUR रेलवे स्टेशन पर रेल यात्री सहायकों और जूता शाइन विक्रेताओं को 100 कंबल वितरित किए हैं। कंबल सेवा किचन द्वारा कार्यालय अधीक्षक के ए पोचा के सहयोग से उपलब्ध कराए गए। इस अवसर पर P S Khairkar, D S Nagdev आदि रेल विभाग के अधिकारी उपस्थित थे।
तो NAGPUR_HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS। नमस्कार।